आज हम लोग सोशल डेमक्राटिक पार्टी आफ इंडिया और वुमेन इंडिया मुमेंट जो एजडी पे की वुमेन विंग है इसके जानिब से आकर पुलिस कमिशनर अफ गुलबरगा चेतनार आईपिएस साहब को मुलाखात करके हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लेंट दर् और यह कहा है यह डिमांड किया है कि इमीडियेटली यह फायर किया जाए प्रभाकर कलरड का प्रभाकर भट पर जिस तरीके से उसने मंडिया में जो बयान दिया है कि मुस्लिम औरते हर दिन एक नया हजबन रखती है जब से मोधी सरकार आई है यह मोधी सरकार ने यह आप बजरंगदल पर पाबंदी लगाएंगे खुद प्रियांगखर गे ये कह रहे थे खहते कहते ठक नहीं रहे थे गुलबरगा डिस्टिक इंचाज मिनिस्टर प्रियांगखर गे कि हम जो भी कम्युनल स्पीच करेंगे हम उनको पकड़ कर, अरेस्ट करके जो लोग हैं लगातर मुस्लिम औरतों को जो TARGEट कर रहे हैं यह औरफ की डिग्निटी को एक मुमन कम्मिनिटी को ल कार्गेट कर रहे हैं इनके ओपर Share podcast कर लेंगे यह लोग सब से बड़ा सवाल यह हैं तो यह सब यह सिर्फ बात करने वाले लोग हैं जबके आप देखिए सबनाटका में 75,005,005,000,001 गोट दिए हैं उसमें कोंग्रेस को 50,005,001,005,005,005,005,005,004,005,007,006,005,007,006,006,001,007,005,005,006,006,006,006,007,005,007,005,00 स्टेट्मिंट्स दिया गये हैं उसको हम एक्शन लेंगे और आपके औरतों की हिफाज़त हम लोग करेंगे मस्जिदों की हिफाज़त हम लोग करेंगे खानकाओं की हिफाज़त हम लोग करेंगे यह तमाम चीजे कहा था लेकिन क्या हो रहा है खुद गुलबरगा के अंदर कई मस्जिदों पर हमले हो रहे हैं गुलबरगा डिस्टिक के अंदर क्या काम कर रहे हैं डिस्टिक इंचाज मिनिस्टर क्या काम कर रही है सरकार आज दो दिन हो गया औरत के ओपर इतना बड़ा एक बयान देकर कलड का प्रभाकर भटका लेकिन एक 100 मोटो केस बुख करने के वो नहीं हुआ आपके पास, 100 मोटो केस बुख नहीं कर से की ये सरकार, तो ये सरकार सिर्फ और सिर्फ वोट लेती है, वोट लेकर 75 साल इन्हों ने यही किया है, तो हमें भी सोचना चाहिए, जितने लोगों ने वोट दिया है कौंग्र क्या आपने पुलिस को बात करके या fire book किया, क्या आपने So Motor case book करवाया, क्या आपने सरकार से बात किया, क्या आपने aks statement जारी किया, तो यह बहुत ही शरम की बात है, इसी को हम condemn करते हैं, और हम अवाम से भी अपील करते हैं, क्या आप लोग जरूर सवाल पूछिए सरकार में आप सिर्फ वोट दे कर खामोश ना बेठे सरकार से जरूर सवाल पूछे